Hello everyone, welcome to Magnet Brains. मैं अभिषेक कुमार। Magnet Brains अकेला एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो कंप्लीट एनसीईआरटी बुक, एनसीईआरटी एग्जाम्पलर और बेस्ट पब्लिशर्स की बुक आपको कंप्लीट सॉल्यूशंस और कंप्लीट थ्योरी के साथ प्रोवाइड करते हैं। इसी के साथ में एक अकेला ऐसा प्लेटफॉर्म जो आपको तैयारी करवा रहा है एनटीएसई एग्जाम, ओलंपियाड एग्जाम्स और फाउंडेशन कोर्सेज की। यस, अगर आपका सपना है आईआईटी जेईई या नीट क्लियर करना तो अकेला Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म जो अपने एक अलग channel Magnet Brains IIT JEE या नीट चैनल के थ्रू आपको तैयारी करवाते हैं हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन के साथ फाउंडेशन कोर्स की भी। कंप्लीट मटेरियल हंड्रेड परसेंट फ्री और बेस्ट मटेरियल बेस्ट फैकल्टीज के थ्रू ही आपको डिलीवर किया जाता है। किसी तरह का कोई सब्सक्रिप्शन चार्ज भी आपको यहाँ पे नहीं करना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। इस वीडियो में हम लोग कवर कर रहे हैं chapter playing with numbers, last exercise, exercise 3.7। एक बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज। पूरी उम्मीद करता हूं कि आपने कंप्लीट थ्योरी लेक्चर्स वॉच कर लिए होंगे, आपने एक्सरसाइज 3.6 तक सारे क्वेश्चंस को सॉल्व करा होगा खुद से, और अगर कहीं डाउट होगा तो आपने मेरी वीडियोस को वॉच कर लिया होगा। कमेंट बॉक्स में जो बताइएगा कि आप लोगों को डाउट्स आए और आपने कहाँ पे क्लियर किए, आपको सब कुछ समझ आया अभी तक, क्लियर है हाँ या नहीं। टोटल 11 क्वेश्चन है इस एक्सरसाइज, एक्सरसाइज 3.7 में। एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज, अच्छे सवाल, जहां पे मुझे ऐसा लगता है कि कुछ सवाल ऐसे हैं कि डेफिनेटली ये आपको आपके स्कूल टेस्ट या स्कूल एग्जाम में दिख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज 3.7 चैप्टर नंबर 3। ये क्या कह रहा है? तो यहाँ पे ये कह रहा है क्वेश्चन नंबर 1 जो आपको दिया है वो कह रहा है कि Renu purchase 2 bags of fertiliser. Renu एक यहाँ पे स्टूडेंट है, या मैं ऐसा बोल लूँ कोई किसान है जिसने परचेस किए हैं 2 बैग्स फर्टिलाइजर। अब ये 2 बैग्स खरीदे हैं काय के, फर्टिलाइजर के, ऑफ वेट 75 केजी एंड 69 केजी। आपको वेट दिया है दोनों बैग्स का, एक बैग 75 केजी का है, एक बैग जो है वो 69 केजी का है। क्लियर? तो ऐसा मैं बोलता हूँ कोई स्टूडेंट है रेनू, या कोई कैरेक्टर का नाम है, कोई यहाँ पे एक बच्चा है रेनू जिसने अपने घर के गार्डन के लिए, गार्डनिंग के लिए 2 बैग्स फर्टिलाइजर खरीदे हैं और उसमें टोटल जो केजीज वेट है वो आपको दिया हुआ दोनों बैग्स का। Find the maximum value of weight which can measure the weight of the fertilizer exact number of times. अब ये क्वेश्चन ऐसा बोल रहा है कि अगर मुझे कोई थर्ड बैग चाहिए जिसमें उस थर्ड बैग से, या मैं ऐसा बोलूं मुझे कोई ऐसा कंटेनर चाहिए। अगर आपने थ्योरी लेक्चर अटेंड किया है तो थ्योरी लेक्चर के अंदर मैंने एक क्वेश्चन करवाया था कैरोसिन वाला। 2 टैंक्स थे, उन दोनों का अलग अलग वेट दिया था। एक मुझे अलग से एक बकेट चाहिए था जिस बकेट में मैक्सिमम नंबर ऑफ टाइम्स अगर मैं उसमें से कैरोसिन निकालता हूँ तो हमेशा सेम नंबर ऑफ क्वांटिटी निकले, सेम क्वांटिटी उसमें से कैरोसिन की निकले और वो जो नंबर ऑफ एग्जैक्ट टाइम्स, मतलब नंबर ऑफ एग्जैक्ट टाइम्स जो मैं रिपीट कर रहा हूँ, जितनी बार मैं उस बकेट को डालूँ उसमें, तो वो हर बार एग्जैक्ट कैरोसिन बाहर निकाले, ठीक है, और थोड़ा सा भी कैरोसिन लास्ट में लेफ्ट ना बचे। तो इस तरह का अगर कोई क्वेश्चन आता है और उसको कैसे सॉल्व करना है, या आपके प्रैक्टिकल लाइफ में कई बार ऐसा होता है हमारे पास दो कंटेनर्स हैं अलग अलग और मैं एक पर्टिकुलर कोई मग्गा यूज़ कर रहा हूँ, ठीक है, और मैं हमेशा उसमें से सेम क्वांटिटी निकाल के डालता हूँ। या आप लोगों ने देखा होगा राशन राशन की दुकान पे एक कंटेनर रखा होता है जिससे वो लोग एक पर्टिकुलर मात्रा का गेहूं हमेशा निकाल के देते हैं। तो कितने नंबर ऑफ टाइम्स उन्होंने मग उस बोरे में डाला वो उसी से चीज़ों को कैलकुलेट कर लेते हैं। तो नंबर ऑफ टाइम्स हमेशा एक कंप्लीट नंबर होना चाहिए, ऐसा ना हो कि लास्ट में थोड़ा सा गेहूँ बच गया और मग्गे में वो हाफ ही आ पाया, उसने मग को कंप्लीट तरीके से फिल नहीं किया, ठीक है। तो ये जो मेथड है ये वहीं यूज़ होता है। अब देखो यहाँ पे एचसीएफ लेना है कि एलसीएम लेना है, क्वेश्चन को पहचानने का तरीका क्या है। तो यहाँ पे अगर क्वेश्चन को आप आगे पढ़ेंगे तो आगे लिखा है find the maximum value of weight, word maximum लिखा है। और जब भी ये वर्ड मैक्सिमम आता है तो आपको मैंने बताया है थ्योरी लेक्चर में कि हमेशा आपको क्या पता करना है, आपको पता करना है HCF, highest common factor. और अगर लीस्ट वैल्यू पूछते, मिनिमम वैल्यू पूछते, ठीक है, उस केस में आपको एलसीएम निकालना है, सिंपल। तो कुल मिला के आपको जो दो वैल्यूज दी हैं उनका आप एचसीएफ निकालिए, जो भी कॉमन हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकलेगा वही आंसर है। क्लियर है? तो ये पूछ रहा है ऐसा कौन सा एक बैग मैं यूज करूं जिसमें मैं हमेशा सेम वेट फर्टिलाइजर उस बैग से निकालूं, ठीक है, और नंबर ऑफ टाइम्स जो रहे वो जो है वो एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स हो, मतलब एक नेचुरल नंबर एग्जैक्ट नंबर मिले, ऐसा नहीं कि आधा कंटेनर भरा, वन थर्ड कंटेनर भरा है। क्लियर? तो ये आपका क्वेश्चन है। चलिए अब देखिए ये एक वर्ड प्रॉब्लम है, मैं कहूंगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, अगर आया तो कम से कम तीन से चार मार्क्स, पांच मार्क्स का भी आ सकता है। क्लियर? तो इस तरह की जो वर्ड प्रॉब्लम्स होती हैं इनको अटेम्प्ट करने का तरीका यहाँ पे हम प्रॉपर तरीके से लिखेंगे सॉल्यूशन, और हमें पूरे क्वेश्चन में क्या गिवन है, ठीक है, वो गिवन पार्ट हम लिखेंगे। तो हमें क्या गिवन है, हमें बोला है टू बैग्स ऑफ फर्टिलाइजर का वेट, तो weight of weight of first bag, ठीक है, मैं ऐसा बोल देता हूं weight of first bag of fertiliser, ठीक है, और ये कितना आया है, तो ये फाइनली आया है 75 केजी। डन। ऐसे ही weight of weight of second bag, weight of second bag of fertiliser, तो ये वैल्यू हमारी निकल के आ रही है कितनी, तो ये वैल्यू हमारी निकल के आ रही है 69 केजी। चलिए, तो ये निकल के क्या आ रही है, ये तो क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है। अब हमें इनका एचसीएफ कैलकुलेट करना है, तो देयरफॉर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, देयरफॉर हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, या इसको बाद में बोलने की जगह हम ये बोल दें कि यहाँ पर हम बोल देते हैं, दो मिनट होल्ड करिए, यहाँ पे हम बोल देते हैं factors of, therefore factors of, factors of 75, 75 के फैक्टर यहाँ पे आप लिख दीजिए। तो 75 के फैक्टर देखिए, 3 एक फैक्टर है, तो 3 2 टाइम्स इज 6 and 3 5 times is 15। Again इसका नेक्स्ट फैक्टर जो है वो 5 है, तो 5 into five is 25 and 5 1 times is 5। ऐसे ही अगर मैं 69 केजी के फैक्टर निकालूं तो फैक्टर ऑफ 69, 69 का पहला फैक्टर है 3, तो यहाँ पे ये 3 से डिवाइड हो रहा है, तो 3 2 टाइम्स इज 6 and 3 3 times is 9। और दूसरा फैक्टर 23 इटसेल्फ, क्योंकि 23 एक प्राइम नंबर है। तो फैक्टर्स ऑफ 75 जो निकल के आएंगे ये आपके सामने निकल के आ रहा है 3 मल्टीप्लाइड विद 5 मल्टीप्लाइड विद 5, और फैक्टर ऑफ 69 जो निकल के आ रहा है ये निकल के आ रहा है 3 इंटू 23। क्लियर? अभी Renu purchased two bags of fertilizer of weight 75 kg and 69 kg. Find the maximum value of the weight which can which can measure the weight of the fertilizer exact number of times. तो exact number of times, ठीक है। तो हम यहाँ पे कहेंगे the highest common factor is 3. The HCF, the HCF of 75 and 69, 75 and 69 is what? तो ये निकल के आ रहा है 3. Therefore the HCF of 75 and 69 is 3. तो हमें एक ऐसा बैग चाहिए जो 3 केजी को यहाँ पे कैलकुलेट कर पाए, मतलब 3 केजी यहाँ पे बेसिकली ये यहाँ पर the HCF of 75 and 69 is 3, मतलब 3 केजी का हमें एक वेट और चाहिए, एक बैग ऐसा चाहिए वो एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स, ठीक है, यहाँ से फर्टिलाइजर को ट्रांसफर करने के काम आ सकता है। तो हमारा आंसर यहाँ पे बेसिकली क्या है, the maximum value, find the maximum value of the weight which can measure the weight of the fertilizer, that is 3 KG. तो यहाँ पे हम आंसर क्या देंगे, देखिएगा आंसर क्या आएगा। तो यहाँ पे आंसर आएगा, answer find the maximum value, the maximum value, the maximum value, the maximum value of weight, of weight which can measure the weight of the fertilizer, which can, which can measure the, which can measure the Weight of fertilizer is equals to of the fertilizer, चलिए, is equal to 3 kg। अब एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम की ये जो बात हो रही है ना, एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम, कितने नंबर ऑफ टाइम्स, अब आप बात को समझना, अगर मैं कोई ऐसा कंटेनर यूज करता हूँ, ऐसा कोई मेरे सामने जग हो या ऐसा कोई मग्गा हो या ऐसी कोई बाल्टी हो जो 3 केजी एक बार में नाप ले, तो अगर मैं 75 केजी वाले बोरे में से फर्टिलाइजर निकालता हूँ तो एक बार में 3 केजी निकलेगा। कितनी बार में three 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 K G निकलेगा? तो यहाँ पे बात को समझना, यहाँ पे हो सकता है आपको थोड़ा ट्विस्ट करके स्कूल एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स बताइए। तो आप यहाँ पे कहेंगे देखो 3 केजी का तो आपने बोरा यूज कर लिया, मैं कहूँगा फाइव इंटू फाइव मतलब 25 नंबर ऑफ टाइम्स 75 केजी वाले बैग से अगर मैं 25 बार उस कंटेनर का यूज करूं तो ये बैग से एग्जैक्टली 25 टाइम्स में मैं ये बैग खत्म कर दूंगा। 75 केजी का जो एक बैग है, 25 टाइम्स अगर मैं उसमें से फर्टिलाइजर निकालता हूं तो मैं उसको खत्म कर दूंगा। क्लियर है ये चीज? ऐसे ही अगर मैं 69 केजी की बात करूं, ठीक है, 69 केजी का जो बैग है इसमें से 3 केजी का अगर मैं मग यूज करता हूं तो 23 टाइम्स में मैं ये 69 केजी वाले बैग को खत्म कर दूंगा। 69 केजी वाला जो बैग है इसमें से 23 टाइम्स अगर मैं उस मग से फर्टिलाइजर निकालता हूं 23 टाइम्स, तो ये बैग एग्जैक्टली 69 केजी का जो बैग है ये खत्म हो जाएगा। क्लियर है? तो इस तरीके से हम लोग क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। ये प्रैक्टिकल लाइफ के क्वेश्चंस हैं, वर्ड प्रॉब्लम्स इनको कहते हैं। ये वर्ड प्रॉब्लम्स आपको कहीं ना कहीं स्कूल टेस्ट या स्कूल एग्जाम में बहुत इंपॉर्टेंट है, एकदम मैं कहूँगा देखने को मिलेंगी। क्लियर? तो क्वेश्चन नंबर 1 हो गया हमारा यहाँ पे सॉल्व। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर और मूव करते हैं फाइनली क्वेश्चन नंबर 2 की तरफ। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 2 में ये कह रहा है 3 बॉयज, तीन लड़के हैं, वो एक साथ किसी जगह को जाना है उनको, मतलब वो एक मॉर्निंग वॉक वाला क्वेश्चन किया था आप लोगों ने, मुझे कमेंट बॉक्स में जो बताना, एक मॉर्निंग वॉक वाला मैंने आपको क्वेश्चन करवाया था जब मैं आपको करवा रहा था थ्योरी लेक्चर। तो अगर आपने लास्ट फोर्थ वाला थ्योरी लेक्चर अटेम्प्ट किया है तो उसमें मैंने एक मॉर्निंग वॉक का क्वेश्चन करवाया था। मॉर्निंग वॉक में तीन लोग अपने घर से निकलते हैं सेम टाइम पे, उनका जो पहला स्टेप होता है वो कितना डिस्टेंस कवर कर रहा है, ठीक है, वो आपको दिया हुआ था। यही यहाँ पे भी ऐसे ही कुछ है। क्या बोल रहा है ये कि 3 boys step off together from the same spot, their steps measure 63 centimetre, 70 centimetre, 77 centimetre respectively.
What is the minimum, ये वर्ड समझ लो। पीछे वाले क्वेश्चन में वर्ड मैक्सिमम दिया था। मैक्सिमम का मतलब होता है हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कैलकुलेट करना है और मिनिमम का मतलब होता है लोएस्ट कॉमन फैक्टर को कैलकुलेट करना है, एलसीएम, लोएस्ट कॉमन मल्टीपल। तो what is the minimum distance each should cover so that all can cover the distance in complete steps. Complete steps का मतलब अगर मैं यहाँ पे तीन स्टेप चल रहा हूं तो ये तीन स्टेप, अगर मेरा हर स्टेप कितना है, मेरा हर स्टेप अगर 63 सेंटीमीटर का है तो तीन स्टेप में मैंने कितना डिस्टेंस कवर किया। ऐसे ही किसी का स्टेप अगर 70 सेंटीमीटर का है तो मुझे इस तरीके से वो डिस्टेंस कवर करना है कि मैं एग्जैक्ट तीन स्टेप में वो डिस्टेंस कवर कर लूं जो 70 सेंटीमीटर का सिंगल स्टेप का पर्सन है वो भी वो डिस्टेंस कवर करे। 77 सेंटीमीटर जिसकी लेंथ है, जिसके पहले स्टेप की लेंथ 77 सेंटीमीटर है, ये वाला डिस्टेंस, मतलब ये एक डिस्टेंस दिया है, ऐसे वो कंप्लीट स्टेप्स में वो भी उस डिस्टेंस को कवर कर ले। रखने कंप्लीट स्टेप है, कंप्लीट डिस्टेंस एक स्टेप का फिक्स है। एक पर्सन 63 सेंटीमीटर यूज कर रहा है, एक पर्सन 70 सेंटीमीटर, एक पर्सन 77 सेंटीमीटर, ठीक है। तो आपको ये बहुत मतलब चीजें इस तरीके के सवाल आते हैं, मैं कहूँगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं जो कि स्कूल एग्जाम में, स्कूल टेस्ट में डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। अब देखो क्वेश्चन नंबर टू का जो यहाँ पे हमें सॉल्यूशन सॉल्व करना है, वर्ड प्रॉब्लम है, तो इसको करने का तरीका क्या है, ठीक है। तो आपको एक मिनिमम डिस्टेंस निकालना है, तीनों को सेम डिस्टेंस कवर करना है। तो देखो इसको करने के लिए हम यहाँ पर सबसे पहले तो जो गिवन है वो लिख लेते हैं। Let the first person, let the first person, let the first person cover 63 centimeter, cover 63 centimeter. Then उसके बाद let the second person, let the second person cover, let the second person cover 70 centimeter and let the third person cover कितना, 77 सेंटीमीटर। हम ऐसा बोलते हैं कि पहला पर्सन जो पहला स्टेप रख रहा है, let the first person cover 63 centimetre in first step, in first step, ठीक है, पहले स्टेप में, ठीक है। तो इन द इनिशियल स्टेप भी बोल सकते हैं, in initial step, in initial step ऐसा भी बोल सकते हैं, ठीक है। ऐसे ही हम सेकंड वाले पर्सन के लिए बोल रहे हैं, ऐसे ही हम थर्ड पर्सन के लिए बोल रहे हैं। तो ये चीज जो गिवन थी वो हमने लिख ली। What is the minimum distance? Therefore, the minimum distance, the minimum distance The minimum distance each should cover, each should cover, हर एक पर्सन जो एक मिनिमम डिस्टेंस कवर करेगा तो वो कितना होगा। मैं इस केस में ऐसा बोल सकता हूं कि 63, 70 एंड 77 का एलसीएम निकाल लीजिए, तो is equal to the LCM, is equal to LCM of LCM of 63, 70 and 77। Clear? तो यहाँ पे एक काम कर लेते हैं, हम एलसीएम कैलकुलेट कर लेते हैं। तो 63, 70 एंड 77 का एलसीएम देखिएगा, 63 3 से डिवाइड हो रहा है तो मैं इसको 3 से डिवाइड कर लेता हूं, लेकिन उससे पहले मुझे 2 भी दिख रहा है यहाँ पे एक फैक्टर, क्योंकि 70 का जो 0 है, जो वंस प्लेस पे 0 दिया हुआ है, ये 2 से डिविजिबल है 70, ठीक है। तो हम एक काम करते हैं, सबसे पहले 2 एज अ फैक्टर यूज करते हैं। तो 63 2 से डिवाइड नहीं हो रहा बट 70 हो रहा है, तो 2 3 टाइम्स is 6 and 2 5 times is 10। Again यहाँ पे 77 2 से डिविजिबल नहीं है, ठीक है। अब हम इसको कर लेते हैं 3 से डिवाइड, ठीक है। 63 3 से डिवाइड हो रहा है तो 3 2 टाइम्स is 6 and 3 1 times is 3। Again 35 3 से डिवाइड नहीं हो रहा, 77 3 से डिवाइड नहीं हो रहा, 77 भी नहीं हो रहा, 7 प्लस 7 इज 14, 14 3 के टेबल में नहीं आता, तो ये number as it is copy हो जाएगा, 35 एंड 77। अगेन ये 3 से डिविजिबल है तो 3 7 टाइम्स 21, 35 एंड 77। अगेन ये नंबर 5 से जाएगा 35 तो 5, तो 7 एज इट इज आ जाएगा। फिर उसके बाद हम यहाँ पे बोलेंगे 5 7 times 35 and 7 11 times 77। Again ये 7 से डिविजिबल है, 5 के बाद नेक्स्ट जो प्राइम फैक्टर आता है वो 7 है, तो 7 1 टाइम 7, 7 1 टाइम 7 एंड 11, और नेक्स्ट फैक्टर जो है वो 11 आएगा। तो finally the LCM of LCM of 63, 70, 77, ये एलसीएम क्या आया? तो ये आया 2 into three into three into five into seven into eleven. Clear है? तो ये आया 2 into three into three into five, ठीक है, तो 2 into three into three into five into seven into eleven. चलिए इधर देखिएगा, 3 into three is 9, 9 into 2 is 18, 18 into मैं ऐसा कहूँगा फाइव, तो एटीन, यहाँ पे ये एटीन आ गया, ठीक है, और five into seven is thirty five और थर्टी फाइव इंटू इलेवन, इनको आप मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये आपका फाइनली आंसर आएगा। तो एक काम करते हैं, रफ वर्क में हम कर लेते हैं। तो thirty five multiplied with eleven will give you thirty five cross one into five is five, one into three is three, ये आ जाएगा थ्री एटी फाइव। और थ्री एटी फाइव को आप मल्टीप्लाई करिए किससे, एटीन से। तो यहाँ पर हम एटीन से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। चलिए, तो यहाँ पे थ्री एटी फाइव को जब एटीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये वैल्यू हमारी कितनी आ रही है, five into eight is forty, eight into eight is sixty four, sixty four plus four is sixty eight, three into eight is twenty four, twenty four plus six is thirty, cross one into five is five, one into eight is eight, one into three is three. तो ये जीरो, आठ प्लस पाँच, तो ये हो जाएगा आपका तेरह, ठीक है, तेरह का तीन कैरी वन नौ और छः, तो ये हो जाएगा सिक्स नाइन थ्री जीरो, तो ये आ जाएगा सिक्स नाइन थ्री जीरो। कुल मिला के मैं ऐसा बोलूंगा कि three six nine three zero centimetre ये वो डिस्टेंस है, ठीक है, जिसके बारे में यहाँ पे बात चल रही है। तो हम कर लेते हैं थोड़ा सा बोर्ड इस साइड से क्लियर और यहाँ पे आंसर दे देते हैं। तो हमसे पूछा था what is the minimum distance, तो सिक्स नाइन थ्री जीरो, यहाँ पे देखिए आंसर कैसे आएगा, तो आंसर फाइनली आएगा six nine three zero centimetre is the minimum distance, is the minimum distance जिसके बारे में बात हो रही है। मिनिमम का मतलब लीस्ट कॉमन मल्टीपल निकालना है, कुल मिला के मैं ये बताना चाह रहा हूं। Six nine three zero centimetre is the minimum distance each should cover, each should cover. Done. तो फाइनली यहां तक आपने क्वेश्चन नंबर टू तक सॉल्व कर लिया। टोटल इलेवन क्वेश्चन हैं इस एक्सरसाइज में। वीडियो के लास्ट तक बने रहना, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, हर क्वेश्चन जरूरी है, वर्ड प्रॉब्लम्स हैं, ठीक है, आईएमपी क्वेश्चंस हैं। मैं ऐसा बोलूंगा थ्री फोर फाइव मार्क्स के अगर क्वेश्चन इस चैप्टर से आते हैं तो वो यही है लास्ट एक्सरसाइज। थर्ड क्वेश्चन देखना, इसके थर्ड क्वेश्चन में क्या बोला है, बोर्ड कर लेते हैं यहाँ पे क्लियर, और इसके थर्ड क्वेश्चन पे आते हैं। तो थर्ड क्वेश्चन में ये कह रहा है the length, breadth and height of a room are given respectively, find the longest tape. अब देखो वर्ड क्या यूज हुआ है, सबसे बड़ी टेप बताइए, ठीक है, लॉन्गेस्ट टेप जो अपने आप में लॉन्ग हो, which can measure the three dimensions of the room exactly, जो इस रूम के तीनों डायमेंशंस को एग्जैक्टली नाप ले। कई बार क्या होता है, हम लोग क्या करते हैं, हमारे पास टेप तो होती है, लेकिन कई बार आप जब टेप से नापना चालू करेंगे तो आप एक पॉइंट से, मैं कहता हूँ मान लीजिए आपको यहाँ से यहाँ तक नापना है और आपके पास जो टेप यूज़ कर रहे हैं आप, वो टेप की जो लेंथ है वो इतनी है, तो आप पहले टेप को इतना रखते हैं, फिर यहाँ से टेप उठाएंगे तो आपको इतना टेप फोल्ड करना होता है क्योंकि ये एक्स्ट्रा पार्ट है। हम ये पूछ रहे हैं कि ऐसी टेप का लेंथ बता दो जिसमें से हाफ ना करना पड़े। मैं बोल रहा हूं अगर टेप हम यूज करें तो वो टेप की अगर लेंथ इतनी है, यहां से पिक करते हो ऐसे का ऐसे यहां रख दें, तो हम कहेंगे इस टेप की जो टोटल लेंथ है, ठीक है, इस टेप की जो टोटल लेंथ है यहां से यहां तक की जो लेंथ थी, ठीक है, इसी टेप को आपने यहां से यहां उठा के रखा तो यहां से यहां तक की टोटल लेंथ आ गई, मतलब two times of tape, two times of tape हम बोल पाए। मतलब एग्जैक्टली नंबर ऑफ टाइम्स वो टेप को जब मैं लेंथ नापने के लिए यूज करूं तो टेप मुझे एक पर्टिकुलर इतनी लेंथ मिल जाए या रोप की इतनी लेंथ मिल जाए जिसके मैं रस्सी को नाप के मैं करेक्ट बता दूं कि इतने टाइम्स रस्सी को नापने पे ये टोटल लेंथ निकल के आ रही है। तो कुल मिला के ये सिमिलर क्वेश्चन है, ठीक है, किसके जैसा, ये अभी आपने क्वेश्चन किया था, ठीक है, लॉन्गेस्ट टेप बतानी है, फाइंड द लॉन्गेस्ट टेप। कुल मिला के देखो मैक्सिमम वाला पहला क्वेश्चन किया और ये भी वही है लॉन्गेस्ट टेप, मतलब आपको कुल मिला के एचसीएफ निकालना है। तीनों चीजों का आप जब एचसीएफ कैलकुलेट कर लेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। क्लियर? अब चलिए आते हैं क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है। तो यहां पे हम लिखेंगे सॉल्यूशन। अब the length of the room, तो हम यहां पे लिखेंगे length of room, length of room, room की लेंथ हमें दी हुई है कितनी, 825 सेंटीमीटर। क्लियर? फिर मुझे दिया हुआ है ब्रेड्थ ऑफ रूम, तो यहां पे आ जाएगा ब्रेड्थ ऑफ रूम, और ये हमें दिया हुआ है कितना, तो ये हमें दिया है 675 सेंटीमीटर। और फिर हमें यहां पर दिया है हाइट ऑफ रूम, तो हाइट ऑफ रूम, और ये हमें दिया है कितना, तो 450 सेंटीमीटर। चलिए, तो हमें लेंथ ब्रेथ हाइट तीनों दिया हुआ है, ठीक है। अब मुझे लॉन्गेस्ट टेप कैलकुलेट करनी है, फाइंड द लॉन्गेस्ट टेप। तो therefore the longest tape, the longest tape Which can measure three dimensions. The longest tape is calculated is calculated using HCF, is calculated by HCF, highest common factor. मुझे हाईएस्ट कॉमन फैक्टर कैलकुलेट करना है, कुल मिला के हाईएस्ट लॉन्गेस्ट मतलब हाईएस्ट HCF निकाल लो अलग अलग। तो HCF of 825, 675 and 450 आप कैलकुलेट कर लो। तो चलिए factors of using prime factorization method देखिएगा, अगर मैं 825 के फैक्टर्स कैलकुलेट करता हूं तो देखिए 2 इज नॉट डिविजिबल, मतलब 2 तो हम यहाँ पे यूज ही नहीं कर सकते क्योंकि इसका जो वंस डिजिट है वो 5 है, तो यहाँ पे 2 से तो ये डिवाइड होगा नहीं। 3 से डिवाइड होगा क्या, तो 8 प्लस 2 इज 10, 10 प्लस 5 इज 15, तो यस 15 क्योंकि 3 के टेबल में आता है तो मैं कहूँगा एक फैक्टर तो 3 है। 3 2 टाइम्स इज 6, ठीक है, तो 3 2 टाइम्स इज 6 बचा 22, 3 7 टाइम्स इज 21 बचा 15, 3 5 टाइम्स इज 15। अगेन क्या 275 3 के टेबल में आता है, तो 7 प्लस 2 इज 9, 9 प्लस 5 इज 14, 3 के टेबल में नहीं आता, 2 से नहीं जाएगा, 3 से नहीं जाएगा, अब ये डिवाइड होगा 5 से, प्राइम फैक्टर्स निकालने, तो 5 5 टाइम्स 25 एंड अगेन 5 5 टाइम्स 25, ये डिविजिबल है फिर से 5 से, तो 5 11 टाइम्स 55 एंड ये डिविजिबल है 11 से, तो 11 1 टाइम्स 11, 825 के फैक्टर्स आ गए। अगेन यहाँ पे हम 675 के फैक्टर्स निकालेंगे, तो देखिएगा 6 plus 6 is 12, 12 plus 1 is 13, 13 plus 5 is 18, और 18 में 1 प्लस 8 9 होता है, तो ये 3 से डिविजिबल है। 675 is divisible by 3, 3 2 times 6, 3 2 times 6, 3 5 times 15। Again क्या 2 2 5 3 से डिविजिबल है, तो देखिएगा 5 प्लस 4 इज 9, यस ये अगेन 3 से डिविजिबल है, तो 3 7 टाइम्स 21, अगेन 3 5 टाइम्स 15, ये क्या 3 से डिविजिबल है, तो यस ये भी 3 से डिविजिबल है। 3 1 टाइम्स 3, नहीं सॉरी 3 2 टाइम्स 6, तो यहाँ पे हम लिखेंगे 3 2 टाइम्स 6 एंड 3 5 टाइम्स 15। अब 25 डिविजिबल है 5 से, तो 5 5 टाइम्स 25 और 5 1 टाइम्स इज अगेन 5। क्लियर है? तो यहाँ पर 5 1 टाइम्स इज 5। 675 के फैक्टर, 825 के फैक्टर हम निकाल लेते हैं एक और नंबर, और वो हमें दिया है 450। तो 450 के फैक्टर्स देखिएगा 2 से डिविजिबल है, यूनिट प्लेस वंस प्लेस जो है वो 0 है, तो मैं कहूंगा 2 into 2 is 4, 2 into 2 is 4, 2 into 5 is 10।
पाँच प्लस चार नौ, तो ये टू से डिविजिबल है नहीं, आ, टू से डिविजिबल नहीं है क्योंकि यूनिट प्लेस पे आ गया इसका फाइव। तो यहाँ पर हम सबसे पहले तो ये टू हटा देते हैं। अब ये डिविजिबल है किससे, थ्री से, तो ये थ्री से डिविजिबल है। Three seven times twenty one, three five times fifteen, seventy five, seven plus five is twelve, तो अगेन ये थ्री से डिविजिबल है। थ्री टू टाइम्स सिक्स, ठीक है, और थ्री फाइव टाइम्स फिफ्टीन, और ट्वेंटी फाइव जाएगा फाइव फाइव टाइम्स ट्वेंटी फाइव। तो देखिए कितना आसान हो जाता है करना। अगर आपको डिविजिबिलिटी रूल्स आते हैं तो आप आराम से फैक्टर्स निकाल सकते हैं। अब हाईएस्ट कॉमन फैक्टर बताना है तो यहाँ पे मैं लिखूंगा therefore highest common factor of 825 comma 675 comma 450 is, इनके हाईएस्ट कॉमन फैक्टर क्या है? तो देखिएगा एक थ्री है, एक थ्री है, एक थ्री है। रेड पेन का यूज कर लेते हैं तो यहां पर हम हाईएस्ट कॉमन फैक्टर आराम से मार्क कर लेंगे। क्लियर? चलिए देखिएगा, एक थ्री है, एक थ्री है, एक थ्री है, डन। फिर इसके बाद दो फाइव हैं, दो फाइव हैं, दो फाइव हैं, तो ये दो फाइव हैं, ये दो फाइव हैं और ये दो फाइव हैं। अगेन एक इलेवन है बट इलेवन नहीं है, इलेवन नहीं है, दूसरा थ्री, यहाँ पे भी थ्री है, यहाँ पे भी थ्री है, बट दूसरा थ्री यहाँ नहीं है। तो फाइनली हमारे जो फैक्टर्स निकल के आए हैं तो वो फैक्टर्स हमारे क्या निकल के आए, तो वो फैक्टर्स हमारे निकल के आए हैं three into five into five, ये है हमारे फैक्टर्स। तो three into five is fifteen, fifteen into five, तो five into five is twenty five, two, तो फिफ्टीन इंटू फाइव ये आ जाएगा सेवेंटी फाइव। तो कुल मिला के हमारे जो फैक्टर्स निकल के आए वो मतलब three into five into five निकल के आया। हाईएस्ट कॉमन फैक्टर इन तीनों नंबर का है सेवेंटी फाइव। क्वेश्चन क्या था? The length, breadth and the height of the room is given, find the longest tape which can measure the three dimension. तो मैं कहूंगा 75 centimetre of tape is the is the longest tape, longest tape which can measure, which can measure, which can measure what? So which can measure the three dimension of the room exactly, which can measure exactly the dimensions, exactly the dimensions यही आपसे पूछा था, मेरा आंसर सामने आ गया। डन है। मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। देखिए मैं आपको क्वेश्चन पहचानने का तरीका बता रहा हूं। अगर वर्ड लॉन्गेस्ट दिया है highest common factor, word maximum दिया है तो highest common factor, word minimum दिया है तो एलसीएम लोएस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। कोई भी छोटा वर्ड यूज किया है तो एलसीएम, वर्ड बड़ा यूज किया है तो एचसीएफ। क्वेश्चन पहचानने का तरीका कुल मिला के आपको इस तरीके से चीजों को करना है सॉल्व। गिवन पार्ट जरूर लिख कर आना और उसके आगे सॉल्यूशन करके आना, पूरे मार्क्स मिलेंगे। टोटल तीन क्वेश्चन हमने कर लिए हैं यहाँ पे सॉल्व। मूव करते हैं फोर्थ क्वेश्चन की तरफ। तो फोर्थ क्वेश्चन क्या है, बोर्ड करके क्लियर हम फोर्थ क्वेश्चन देख लेते हैं। तो चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री तक कर लिया है। फोर्थ क्वेश्चन कह रहा है determine the smallest three digit number. देखो the smallest three digit number which is exactly divisible by six, eight and twelve. अब आप कहेंगे सर स्मॉलेस्ट बोला, अभी तीनों क्वेश्चन से ये समझ आ रहा है कि स्मॉलेस्ट वर्ड का मतलब है यहाँ पे एलसीएम कैलकुलेट करना है। तो यस, करना एलसीएम ही है। पहले एलसीएम कैलकुलेट कर लेते हैं। देखिएगा, determine the smallest three digit number which is exactly divisible by six, eight and twelve. तो आप देखिए क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे। आप यहां लिखेंगे सॉल्यूशन। क्वेश्चन में ये जरूर बताना गिवन क्या है। तो given numbers, given numbers are क्या दिए हैं नंबर्स, सिक्स, एट एंड ट्वेल्व, ये नंबर्स दिए। चलिए, तो given numbers are six, eight and twelve. Determine the smallest three digit number. सबसे छोटा तीन डिजिट का नंबर बताइए which is exactly divisible by six and twelve. तो हम कहेंगे एलसीएम ऑफ सिक्स, एट एंड ट्वेल्व, ठीक है। तो ये एलसीएम क्या आएगा, सबसे पहले एलसीएम निकाल लेते हैं। तो देखिए सिक्स, एट एंड ट्वेल्व को दूरी दूरी पे लिखना है, ये नंबर दिए अलग अलग। कॉमा का यूज कर लेना, कॉमा का यूज करने से फायदा ये मिलेगा कि आपको तीनों के बीच में अंतर दिखेगा, नहीं तो आप 6812 का एलसीएम निकाल लेंगे। फैक्टर्स निकालने हैं तीन नंबर्स के अलग अलग, अलग अलग है। तो कुल मिला के सिक्स, एट और ट्वेल्व मुझे दिख रहा है टू के टेबल में आता है, तो two three times six, two four times eight, two six times twelve, ऐसे ही होगा। अगेन ये टू से डिविजिबल है तो थ्री तो ऐसे का ऐसे ही आ जाएगा क्योंकि थ्री टू के टेबल में नहीं आता। टू के टेबल में फोर आता है टू टाइम्स एंड सिक्स आता है थ्री टाइम्स। अगेन ये टू को डिवाइड करने के लिए हम वन का यूज कर लेंगे, टू वन टाइम्स इज टू, और ये three as it is copy हो जाएगा। अगेन थ्री से डिवाइड कर लेते हैं तो थ्री वन टाइम्स थ्री, ये वन और थ्री वन टाइम्स थ्री, तो कुल मिला के जो एलसीएम निकल के आया, इसको समझना, एलसीएम ऑफ सिक्स, एट एंड ट्वेल्व। अब आपको दिख रहा है कि एलसीएम क्या आया, एलसीएम आ रहा है two into two into two into three.
Two into two into two into three, two into two is four, four into two is eight, eight into three is twenty four. देखो एलसीएम है ट्वेंटी फोर, खत्म। अब यहां पे क्वेश्चन दी एंड नहीं हुआ, आंसर नहीं आया, क्योंकि क्वेश्चन अगर आप ध्यान से देखें तो क्वेश्चन में दिया था the smallest three digit number, सबसे छोटा तीन डिजिट का नंबर, बट हमारा आंसर तो दो डिजिट का आया। बट यहां पे क्या क्वेश्चन गलत है? तो नहीं, क्वेश्चन गलत नहीं है। देखो ट्वेंटी फोर वो सबसे छोटा नंबर है जो डिविजिबल है सिक्स, एट एंड ट्वेल्व से। It is the smallest number, ठीक है। नाउ थ्री डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर वो ट्वेंटी फोर का मल्टीपल होगा। ट्वेंटी फोर का मल्टीपल थ्री डिजिट का नंबर आपको बताना है। तो now multiple of twenty four, now multiple of twenty four जो कि थ्री डिजिट दे दे, ऐसा कौन सा सबसे छोटा नंबर होगा? तो चलिए ट्वेंटी फोर इंटू फाइव करके देखते हैं। देखिए ट्वेंटी फोर इंटू फाइव करेंगे तो five into four is twenty, zero and two carry, five into two is ten, eleven and twelve, एक सौ बीस आ रहा है, थ्री डिजिट का नंबर आ गया। ट्वेंटी फोर इंटू थ्री करके देखते हैं, three into four is twelve, twelve का two carry one, three into two is six and seven, two digit का नंबर है। ट्वेंटी फोर इंटू फोर, तो ट्वेंटी फोर इंटू फोर होता है, four into four is sixteen, sixteen का six carry one, four into two is eight and nine ninety six. आप देखो यहाँ पे एक चीज नोटिस करो, ट्वेंटी फोर इंटू फोर करने पे नाइन्टी सिक्स आया। थ्री डिजिट का नंबर कॉमन सी बात है पांच के साथ मल्टीप्लाई करने पे आएगा, तो twenty four into five is one twenty. यही सबसे छोटा नंबर है क्योंकि ट्वेंटी फोर इंटू फोर दो डिजिट का नंबर आ रहा है। आप इस चीज को समझना, मैं यहाँ पे क्या समझाना चाह रहा हूँ। कुल मिला के मैं आपको ये बोलना चाह रहा हूँ कि ट्वेंटी फोर का मल्टीपल जो कि थ्री डिजिट का सबसे छोटा नंबर होगा वो सिर्फ वन ट्वेंटी है, क्योंकि ट्वेंटी फोर इंटू फोर करने पे नाइन्टी सिक्स आ रहा है। इसके जस्ट बाद में ट्वेंटी फोर इंटू फाइव, फोर के बाद फाइव, ट्वेंटी फोर को जब फाइव से मल्टीप्लाई करूंगा तो वो वन ट्वेंटी आएगा। अपने आप में सबसे छोटा थ्री डिजिट का नंबर जो कि डिविजिबल होगा किससे, दिए हुए तीनों नंबर से। Therefore 120 is the smallest number, 120 is the smallest number, ठीक है, divisible by, divisible by, divisible by, अच्छा स्मॉलेस्ट कौन सा, तो स्मॉलेस्ट थ्री डिजिट नंबर, ये चीज जरूर लिखना। 120 is the smallest three digit number, यहां पे वर्ड डिजिट जो आना चाहिए, थ्री डिजिट नंबर Divisible by 6, 8 and 12. 6, 8 and 12. Clear है ये चीज? तो इस प्रकार से फाइनली क्वेश्चन नंबर फोर्थ में ये कंसेप्ट पूरी उम्मीद करता हूं आपको बहुत अच्छे से समझ आ गया होगा। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर और मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या कह रहा है। चलिए देखिए कह रहा है, इसको वॉच करना। The traffic lights at the three different road, road crossing change after every 48 second, 72 second, 108 second. If they change simultaneously at 7 a.m., तो at what time will they change simultaneously again? एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपको आपके फ्यूचर, मैं कहूंगा टेंथ क्लास में भी सिमिलर क्वेश्चन मिलेगा जब आप एग्जाम एनटीएसई का देंगे। नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन के समय इसी प्रकार के सवाल पूछे जाते हैं। ये कॉम्पिटिटिव लेवल का क्वेश्चन है, इसलिए class 6th का ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्लियर है? तो class 6th में सोचो आपको वो सिखाया जा रहा है जो एनटीएसई में आने वाला है। नेशनल टैलेंट सर्च एग्जामिनेशन में इसी प्रकार के सवाल आते हैं जब आप मैथ्स या मैट, आप कहीं पे भी इस तरह का लॉजिकल क्वेश्चन देख सकते हैं। क्लियर है? बैंकिंग क्वेश्चन में भी इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। अगर कोई लाइट आप देखते हैं, कौन सी लाइट जो आपकी रेड लाइट्स होती हैं जब आप ट्रैफिक में निकलते हैं, तो जो ट्रैफिक लाइट्स होती हैं वहां पे आप देखेंगे एक ही चौराहे पे आपको तीन चार तरह के अलग-अलग मोड़ों पे लाइट मिलती है। और आप देखेंगे पहले कुछ सेकंड के लिए एक लाइट चालू रहती है, वो ग्रीन रहती है, बाकी सब रेड रहती हैं। फिर जैसे ही ये रेड होती है तो दूसरी ग्रीन हो जाती है, फिर वो रेड होती है तो तीसरी ग्रीन हो जाती है, तब तक ये दोनों रेड रहती हैं। अगर ये ऐसा बोल रहा है कि तीनों के तीनों ट्रैफिक लाइट 48 सेकंड, 72 सेकंड और 108 सेकंड्स के बाद चेंज होती हैं और वो चेंज हुई हैं करेक्ट 7 बजे एक साथ, तो अब बताओ ये एक साथ कब चेंज होंगी? अब आप समझ रहे हैं कहां पे आपके रियल लाइफ सिचुएशन में मैथ्स के क्वेश्चंस आते हैं। आपने कभी-कभार सोचा होगा कि कैसे ये लाइट्स जो हैं ट्रैफिक पुलिस वाले इस तरीके से सेट करते हैं कि जब ये दोनों रेड हैं तो एक ग्रीन है, और जब वो रेड हो गई तो दूसरी ग्रीन हो गई, बाकी दो रेड हैं। ठीक है, तो इस तरीके के क्वेश्चंस ट्रैफिक पुलिस, पुलिस में भी यूज होते हैं। आप समझ रहे हैं, मैथ्स आपके लाइफ का कभी पीछा नहीं छोड़ने वाला। हर जगह मैथ्स के क्वेश्चंस आप मानेंगे मेडिकल लाइन में भी आपके कहीं ना कहीं डॉक्टर्स की स्ट्रीम में भी मैथ्स का बहुत बड़ा यूज है। क्लियर? तो यहां पर इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करना है देखिएगा, हम यहां पर कैसे करेंगे। तो यहां पे लिखेंगे हम सॉल्यूशन। ठीक है, हमें ये पता है कि ट्रैफिक लाइट्स 3 डिफरेंट रोड की क्रॉसिंग पे वो चेंज हो रही हैं एक साथ 48 सेकंड, 72 सेकंड एंड 108 सेकंड में, चेंज आफ्टर एवरी 48 सेकंड। तो यहाँ पे तो पहले जो गिवन है वो लिख लेते हैं, traffic lights at three different roads, at three different roads, at three different roads, ठीक है, change after, change after every, change after every 48 second comma 72 second comma and 108 second. तीन लाइट्स के बारे में तुम्हें एक डाटा दिया हुआ है। देखिएगा इस क्वेश्चन को हमें कैसे करना है। तो इस क्वेश्चन में हम सबसे पहले तो निकाल लेते हैं लीस्ट कॉमन मल्टीपल। अगर ये सारी टाइम सात बजे चेंज हुआ था एक साथ, तो सात बजे के बाद अब कब चेंज होगा? तो आप लीस्ट कॉमन मल्टीपल निकालिए, इन सब का सबसे छोटा मल्टीपल क्या है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल निकालते हैं। तो देखना हम एलसीएम निकालेंगे, तो LCM of 48, 72 and 108 is, LCM क्या आएगा? तो एलसीएम निकाल लेते हैं। देखिएगा एलसीएम हमारा आ जाएगा 48, 72 एंड 108। ये है तीन नंबर। इसको सबसे पहले ये 2 से डिविजिबल है, तो 2 into two is four, two into four is eight, two into three is six, two into six is twelve, two five times ten, two four times eight. Again ये 2 से डिविजिबल है, तो two one times two, two two times four, two one times two, two eight times sixteen, two two times four, two seven times fourteen. Again ये 2 से डिविजिबल है, तो two six times twelve, two nine times eighteen and twenty seven. Two में 27 नहीं आता। अगेन ये 2 से डिविजिबल है, तो two three times six, nine and twenty seven. अब ये डिविजिबल है 3 के साथ, तो ये हो जाएगा three one times three, three three times nine, three nine times twenty seven. अब अगेन ये डिविजिबल है 3 के साथ, तो ये आ जाएगा three one times three, three three times nine, again divisible है ये 3 के साथ। ठीक है, तो इस प्रकार से मैंने इनका एलसीएम निकाल लिया। तो एलसीएम निकल के कितना आया, therefore LCM is two into two into two into two, चार बार 2 निकला, ठीक है, एक दो तीन चार, थ्री टाइम्स थ्री आया। देखिएगा इससे मुझे ये पता चलता है कि एक वैल्यू निकल के आई है, वो वैल्यू है two into two is four, four into two is eight, eight into two is sixteen, Three into three is nine, nine into three is twenty seven और सिक्सटीन इंटू ट्वेंटी सेवन मुझे रफ वर्क में करके देखना पड़ेगा। ये एक लीस्ट कॉमन मल्टीपल आया, तो सिक्सटीन इंटू ट्वेंटी सेवन अगर मैं करता हूँ तो देखिएगा six into seven is forty two, six into two is twelve और ये आएगा sixteen cross one into seven, one into two, तो ये आ गया टू, तेरह, तेरह का तीन कैरी वन, फोर थर्टी टू। मेरा आंसर आ गया फोर थर्टी टू सेकेंड्स के बाद। मतलब सुबह सात बजे अगर लाइट चेंज हुई है, आप बात को समझना, सुबह सात बजे सेवन ए एम पे तीनों लाइट ने एक साथ चेंजेस दिखाए। नेक्स्ट जो एक साथ चेंजेस आएंगे वो आएंगे 432 सेकेंड्स के बाद। अब सिर्फ 432 सेकेंड थोड़ा सा सुनने में ये ऑड फील हो रहा है, एकदम ऑड फील हो रहा है। तो हम एक काम करते हैं, क्यों ना हम 432 सेकेंड को मिनट और सेकेंड में चेंज करते हैं। देखिएगा अब यहाँ पे कन्वर्जन आएगा, ठीक है। तो हम, हम देखो सात बजे के बाद का टाइम बता रहे हैं, पास्ट सेवन ए एम, तो पास्ट सेवन ए एम के बाद हम 432 सेकेंड्स को हम चेंज कर रहे हैं। देखना जब मिनट्स में चेंज करूंगा, कन्वर्ट इट इन मिनट्स, और जब मैं मिनट्स में कन्वर्ट करूंगा तो ये आ जाएगा 432 डिवाइडेड बाय 60 मिनट। क्यों सर ऐसा क्यों किया आपने, डिवाइड बाय 60 क्यों किया? मेरी बात समझना। यहाँ पे अगर मैं आपको ब्लू पेन से समझाऊं तो क्योंकि एक मिनट में 60 सेकेंड होते हैं, ठीक है, तो one minute is equals to 60 second और एक सेकेंड जो है वो वन बाय सिक्सटी मिनट के बराबर होता है। तो हमने क्या किया, हमने कुल मिला के 432 सेकेंड्स को मिनट में चेंज करने के लिए, सेकंड को मिनट में चेंज करने के लिए हमने डिवाइड बाय 60 कर दिया। तो इन दोनों को अगर मैं सॉल्व करूंगा, ठीक है, सॉल्व करने पे मेरी वैल्यू आएगी 7.2। आप करके देखो इसको, ठीक है, आप ये करो, मुझे कमेंट बॉक्स में बताओ क्या 7.2 आया। और 7.2 मिनट का मतलब होता है 7 मिनट, ठीक है, और 0.2 तो प्लस 0.2 मिनट, मतलब 7.2 का मतलब है 7 प्लस 0.2, तो 7 मिनट और 0.2 मिनट। और ये जो 0.2 मिनट को अगर आप सेकंड में चेंज करते हो तो ये आंसर आएगा 7 मिनट 12 सेकंड।
ये आंसर है इसका। क्लियर? तो कुल मिला के सर टाइम क्या होगा जब ये तीनों कौन स्ट्रीट, तीनों ट्रैफिक लाइट्स एक साथ चेंज होंगी सुबह सात बजे के बाद? तो हमारा टाइम होगा सुबह सात बजे के बाद, ऑफ पास्ट सेवन ए एम के बाद, सेवन मिनट ट्वेल्व सेकेंड के बाद। सेवन मिनट ट्वेल्व सेकेंड आप चेक करिए, यही आंसर आया होगा आपकी बुक में भी। ठीक है, तो seven minute twelve second past seven A M, past seven A M मतलब जैसे ही सात बज चुके हैं तो सात बजने के बाद, ठीक है, सात बजने के बाद सेवन मिनट बारह सेकंड के बाद दोबारा ये जो लाइट्स हैं वो एक साथ चेंज होंगी। क्लियर है? तो ये था क्वेश्चन नंबर सिक्स जो हमने कर लिया है सॉल्व। टोटल ग्यारह क्वेश्चन है इस पूरी एक्सरसाइज में। पूरी वीडियो को लास्ट तक वॉच करना। लास्ट में मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि कैसे without any advertisement and without any fees, ठीक है, आप सारी एक अरेंज मैनर में सारी वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। थ्योरी लेक्चर्स हो चुकी हैं, लास्ट एक्सरसाइज आप वॉच कर रहे हैं। तो मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवेंथ की तरफ। सेवेंथ क्वेश्चन कह रहा है three tankers contain 403 liters, 434 liters and 465 liters of diesel. Total तीन अलग-अलग टैंक हैं जिनमें अलग-अलग लीटर्स भरे हुए हैं, मतलब पेट्रोल या डीजल आप बोल लीजिए। एक पेट्रोल पंप पे किसी जगह से कोई टैंकर गया वहां पे डीजल ट्रांसफर करने के लिए। अब तीन अलग-अलग टैंकर्स में तीन अलग-अलग क्वांटिटीज हमें दिख रही हैं। Find the maximum capacity. Maximum capacity का वो टैंकर बताइए, ठीक है, जिससे मैं डीजल को ट्रांसफर कर पाऊं एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स। मतलब अगर मैं पहले 403 लीटर वाले टैंकर में से अगर खाली करना चाह रहा हूं तो मुझे यहां से एक कंटेनर में ये डीजल को फिल करना है, कितनी बार एग्जैक्ट नंबर ऑफ टाइम्स मैं फिल कर पाऊंगा मैक्सिमम, ठीक है। तो द मैक्सिमम कैपेसिटी एचसीएफ निकालना है। कुल मिला के मुझे जो गिवन है वो लिखना है। सबसे पहले हम लिख लेते हैं क्या गिवन है। तो मुझे गिवन है the capacity of three tankers, the capacity of first tanker, the capacity of first tanker, पहले टैंकर की कैपेसिटी मुझे गिवन है, और ये मुझे कितनी गिवन है, तो ये मुझे गिवन है 403 litre. The capacity of second tanker, मुझे सेकेंड टैंकर की भी कैपेसिटी गिवन है, the capacity of second tanker, और ये मुझे गिवन है कितनी, तो ये गिवन है 434 लीटर्स। ऐसे ही capacity of third tanker, the capacity of the capacity of third tanker, जो थर्ड टैंकर है उसकी भी कैपेसिटी गिवन है और ये है 465 लीटर। डन। अभी हमें क्या करना है, तो हमें एचसीएफ निकालना है। HCF highest common factor of 403, 434 and 465। तो एक काम करते हैं, तीनों के अलग अलग फैक्टराइजेशन करते हैं by using by prime factorization method. ऐसा लिख देते हैं यहीं पे, by prime factorization, prime factors निकाल लेते हैं बाय प्राइम फैक्टराइजेशन। क्लियर? देखिएगा 403 के फैक्टर्स क्या क्या हैं। तो सबसे पहले 40 का फैक्टर ना ही देखो, यहाँ पे यहाँ पे थोड़ा सा आप फंसेंगे तो यहाँ पर हम इसको कैसे सॉल्व करने वाले हैं। देखो यहाँ पे डिविजिबिलिटी रूल लगाते हैं। क्या ये नंबर टू से डिविजिबल है? तो यूनिट प्लेस पे थ्री है, नहीं। क्या ये नंबर थ्री से डिविजिबल है? तो फोर प्लस थ्री सेवन, नहीं। क्या ये नंबर फोर से डिविजिबल है? तो फोर हमें लेना नहीं है क्योंकि प्राइम फैक्टर देखना है। क्या ये नंबर फाइव से डिविजिबल है? तो नहीं। क्या ये नंबर सेवन से डिविजिबल है? तो सेवन से देख लेते हैं, seven five times is thirty five, fifty three seven के टेबल में नहीं आता, तो नहीं। सेवन के बाद जो नेक्स्ट प्राइम नंबर आता है वो आता है थर्टीन, ठीक है। तो हम इसको थर्टीन से डिवाइड करके देखते हैं। देखना thirteen three times is thirty nine, तो thirteen three times is thirty nine, बचा thirteen, yes thirteen one times is thirteen, thirty one अपने आप में प्राइम नंबर है, तो thirty one times is one times is thirty one, one times is thirty one. तो देखिए फोर जीरो थ्री के दो ही फैक्टर निकले, थर्टीन एंड थर्टी वन। अब आ जाते हैं हम फोर थर्टी फोर के फैक्टर्स पे। तो फोर थर्टी फोर टू से डिविजिबल है, two into two four, two one times two, two seven times fourteen, seven eight nine ten. ना ही ये टू से डिविजिबल है, ना ही ये थ्री से डिविजिबल है, सेवन एट नाइन टेन नहीं, थ्री से डिविजिबल नहीं है। फोर से डिविजिबल है क्या? तो फोर से भी नहीं है। फाइव से डिविजिबल है क्या? तो फाइव से भी नहीं है, सिक्स से भी नहीं है। तो प्राइम नंबर्स देखने हैं, सेवन से डिविजिबल है क्या? तो यस सेवन से डिविजिबल है। Seven three times is twenty one and seven one times is twenty seven.
और 31 वन टाइम्स इज 31। तो कुल मिला के आप देखोगे इसका एच सी एफ 31 आने वाला है। मुझे यहीं से दिख गया, इन दोनों में ना ही 2 है, ना ही 7 है, ना ही 13 है, ठीक है। तो 31 इज द एच सी एफ। 465 के फैक्टर्स निकाल के दिखा देते हैं ये चीज। 465 तो 4 प्लस 6 10, 10 प्लस 5 15, 3 से डिविजिबल है, 3 1 टाइम्स इज 3, 3 5 टाइम्स 15, 3 5 टाइम्स 15, 10 11 ना ही 3 से डिविजिबल है, <clears throat> ये 5 से डिविजिबल है, 5 3 टाइम्स 15, 5 1 टाइम्स 5, आप देखो 31 दोबारा आ गया। तो कुल मिला के जो एच सी एफ है इन तीनों नंबर्स का, वो मैं कहूंगा वो 31 है। तो H C F of, H C F of 403, 434 and 465 is 31। ये क्या है? तो एच सी एफ आया 31। मैं कहूंगा 31 लीटर्स ऑफ कंटेनर हमें नीड है, 31 लीटर्स ऑफ कंटेनर हमें नीड है जो कि डीजल को फिल करने के काम आएगी, इस टैंकर से, इस टैंकर से, इस टैंकर से, exact number of times. Clear है? तो 31 litres of container is, is the maximum capacity, is the maximum capacity of container, is the maximum capacity of container, ठीक है, used to measure the diesel, used to measure the diesel, measure the diesel exact number of times, diesel exact number of times, exact number of times. चलिए, तो इस तरीके से फाइनली हमने सॉल्व कर लिए हैं 7 क्वेश्चन। सेवेंथ क्वेश्चन आप लोग यहाँ वॉच कर रहे थे। एक अच्छा सवाल ज्यादा मार्क्स में डेफिनेटली इस तरह के सवाल आते हैं, ठीक है। मूव करते हैं इसके एट्थ क्वेश्चन की तरफ। एट्थ क्वेश्चन देखिएगा क्या बोल रहा है। Find the least number which when divided by 6, 15 and 18 leave the remainder 5 in each case. Find the least number, सबसे छोटा नंबर बताइए। सबसे छोटा नंबर मतलब एलसीएम निकालना है। पहली बात तो एलसीएम निकालते हैं। तो हमें गिवन क्या है देखिएगा, हमें गिवन क्या है, तो हमें नंबर्स गिवन है, ठीक है। नंबर्स गिवन, नंबर्स गिवन, और ये नंबर्स हमें गिवन है कौन कौन से देखिएगा, numbers given 6, 15 and 18। To find हमें पता क्या करना है, तो हमें पता करना है लीस्ट नंबर, लीस्ट नंबर which divided, ठीक है, which when divided, तो which when divided by, which when divided ऐसा लिख देते हैं, which when divided by 6, 15 and 18 leaves the remainder 5, leaves the remainder 5, leaves the remainder, remainder 5. Important question, theory lecture में ऑलरेडी पढ़ाया हुआ है, ठीक है। देखिएगा तो एलसीएम निकाल लेते हैं, तो LCM of, LCM of 6, 15 and 18, देखिएगा 6, 15 एंड 18 का एलसीएम, 6, 15 एंड 18 का एलसीएम। देखिए मैं दूर दूर लिख रहा हूं, रीजन ये है कि दूर दूर लिखने से आपको इजीली समझ आ जाते हैं क्या क्या फैक्टर्स हैं जो कि कॉमन 6, 15 और 18 में है। 2 से जाएगा, 2 3 टाइम्स इज 6, 15 नहीं होगा, 2 9 टाइम्स इज 18। अगेन ये डिवाइड होगा 3 से, 3 1 टाइम्स 3, 3 5 टाइम्स 15, 3 3 टाइम्स 9। क्लियर? अगेन ये डिवाइड होगा 3 से, तो 3 1 टाइम्स एंड 5, और अब ये डिवाइड होगा 5 से जो कि रिमाइंडर 1 देगा। तो आप देखिएगा वो आंसर हमारा निकल के आया LCM 2 into 3 into 3 into 5, LCM is 2 into 3 into 3 into 5, और ये आंसर है हमारा 2 into 3 is 6, 6 into 3 is 18 and 18 into 5, तो देखिएगा 18 into 5, 5 into 8 is 5 into 8 is 40, 4 90। तो मैं कहूंगा 90 इज द लीस्ट नंबर जो कि एग्जैक्टली डिवाइड होगा किससे, 6, 15 एंड 18। अभी तक आंसर नहीं आया है। 90 is the least number which can be divided by this three numbers leaves the remainder 0। ठीक है, अब यहां पे हमें तो रिमाइंडर 5 चाहिए था। आप करके देखो, देखो 90 को अगर आप डिवाइड करके देखोगे तो 96 से भी डिवाइड हो जाएगा। तो 90 जब 6 से डिवाइड होगा तो ये रिमाइंडर क्या बच रहा है देखिएगा, 6 1 टाइम से 6, ठीक है, और 36 5 टाइम्स 30, रिमाइंडर कुछ बच ही नहीं रहा। ठीक है, 90 15 से भी डिवाइड हो जाएगा, ये 15 से भी डिवाइड हो गया, तो 15 के टेबल में 90 यस आता है। देन 18 से भी डिवाइड हो जाएगा, तो ये रिमाइंडर 0 देगा। देखिए मैं ऐसा यहाँ पे एक स्टेटमेंट लिखूंगा, 90 is the least number, 90 is the least number, least number divisible by number, ठीक है, तो 90 is the least number that is, या ऐसा हम बोलते हैं दैट इज ना बोलते हो, हम यहाँ पे बोल देते हैं 90 is the least number which when divided, which when divided by 6, 15, 18 leaves the remainder 0. 90 is the least number which when divided, which when divided by, by 6, 15 and 18 leaves remainder 0. Clear है, रिमाइंडर 0। चलिए अब मुझे तो चाहिए रिमाइंडर 5। इसके लिए हम एक काम करते हैं, तो हम यहाँ पे सिंपल एक लाइन लिख देते हैं, रिक्वायर्ड नंबर, रिक्वायर्ड नंबर, ये आंसर नहीं आया, ठीक है, required number is 90 plus 5, that is 95 वो रिक्वायर्ड नंबर है जिसको अगर मैं डिवाइड करूं 6, 15 और 18 से तो मेरा जो रिमाइंडर है वो 5 बचेगा। आप करके देख सकते हो, मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताओ, ठीक है, कमेंट बॉक्स में ये बताना कि आपका रिमाइंडर फाइनली 95 को जब आपने डिवाइड किया किससे, 95 को जब आपने डिवाइड किया 6 से, तो क्या रिमाइंडर आपका 5 बच रहा है, ठीक है। तो इसी प्रकार से इस क्वेश्चन को करना था अटेम्प्ट। बोर्ड कर लेते हैं क्लियर। चलिए आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन्थ के ऊपर। नाइन्थ क्वेश्चन कह रहा है find the smallest 4 digit number which is divisible by 18, 24 and 32, जो कि 18, 24 और 32 से डिविजिबल हो, ठीक है। Find the smallest 4 digit number. तो स्मॉलेस्ट वर्ड देखते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले क्या आएगा, सबसे पहली चीज आपको एलसीएम निकालना है, क्लियर। तो द स्मॉलेस्ट, हम देखो क्वेश्चन को कैसे अटेम्प्ट कर रहे हैं, यहाँ पे लिख रहे हैं सबसे पहले सॉल्यूशन, ठीक है, सॉल्यूशन के बाद हम लिख रहे हैं the smallest 4 digit number, the smallest 4 digit number, the smallest 4 digit number which is divisible, which is divisible, जो कि डिविजिबल हो, which is divisible by 18, 24 and 32 ठीक है, तो एलसीएम ऑफ 18, 24 एंड 32 ये निकाल लीजिए। तो 18, 24 एंड 34, 32, तो 18 लिख लेते हैं, 24 लिख लेते हैं, 32 लिख लेते हैं, इनके बीच में कॉमा का यूज कर लेना। द रीजन इज बीइंग क्योंकि यहाँ पर आपको ये चीज पता चलेगी सेपरेटेड नंबर्स दिए हुए हैं, सॉल्व करते समय आप गलती नहीं करके आएंगे। 2 9 times 18 using prime factorization method, prime factors ही लिखने हैं यहाँ पे। 2 9 times 18, 2 1 times 2, 2 2 times 4, 2 1 times 2, 2 6 times 12। अब देखो अगेन ये 2 से डिविजिबल है तो 9 तो नहीं है बट 12 है। 2 6 times 12, 2 8 times 16। अगेन ये 2 से डिविजिबल है तो यहाँ पे 9 आ जाएगा, 2 3 times 6, 2 4 times 8। अगेन ये 2 से डिविजिबल है तो ये 9 आएगा, ये 3 आएगा, 2 2 टाइम्स 4 आएगा। अगेन ये 2 से डिविजिबल है, इस 2 को 1 बनाना है तो एक एक फैक्टर करके हम 1 बनाएंगे। क्लियर है? अगेन ये 3 से डिविजिबल है तो 3 3 टाइम्स 9 एंड 3 1 टाइम्स। अगेन ये 3 से एक बार डिविजिबल होगा। तो कुल मिला के जो एलसीएम आया, आप देखना जो लीस्ट स्मॉलेस्ट नंबर आया वो कितने डिजिट का है। सबसे पहले तो हमें ये चेक करना है। तो एलसीएम ऑफ, एलसीएम ऑफ 18, 24 एंड 32, ठीक है, इन तीनों का एलसीएम क्या है? तो इन तीनों का एलसीएम है 1 2 3 4 5, 5 टाइम्स 2, देखिएगा 1 2 3 4 5, और फिर 2 टाइम्स 3, 3 दो बार है। क्लियर है? तो ये आंसर निकल के आया आपका 2 into 2 4, 4 into 2 8, 8 into 2 16, 16 into 2 is 32, 32 into 9, तो 32 इंटू 9 अगर मैं करता हूं तो ये आ जाएगा 3 into 9 is 27 and 28, 288। ये मेरा स्मॉलेस्ट 3 डिजिट का नंबर आया। ये स्मॉलेस्ट 3 डिजिट का नंबर है जो कि एग्जैक्ट डिविजिबल है 18, 24 और 32 से। बट क्वेश्चन में मुझसे बोला था स्मॉलेस्ट 4 डिजिट नंबर, 4 डिजिट का नंबर, तो आप 288 का मल्टीपल निकालो। The multiple of the multiple of 288, ठीक है, 288 इज या should of four digit, should of four digit, और छोटा नंबर निकालना है। क्लियर? तो अब आप इसको निकाल के देखो, देखो 288 वन टाइम्स इज 288, 288 टू टाइम्स अगर आप करेंगे तो 288 इंटू टू इज व्हाट? तो 2 इंटू एट इज 16, 16 का 6 कैरी 1, 2 इंटू एट इज 16, 17, 17 का 7 कैरी 1, 2 इंटू 2 इज 4, 5, ये भी 3 डिजिट आ रहा है। 288 इंटू 3 अगर मैं करूँगा तो ये आ रहा है 3 into eight is 24, 2 carry, 3 into eight is 24 plus 2 is 26, 2 carry, 2 into 3 is 6, 7 और 8, 864। और 288 अगर 4 करता हूँ तो ये मेरे ख्याल से मेरा आंसर आ जाएगा। 4 into eight is 32, 3 carry, 32 plus 3 is 35, 3 carry, 4 into 2 is 8, 9, 10, 11। Yes, 4 digit का छोटा नंबर आया है डबल वन फाइव टू। तो finally the multiple of 288, when 288 is multiplied by 4, it will give me the smallest 4 digit number double one five two. Smallest 4 digit number ही हमें बताना था। क्लियर? तो फाइनली मैं यहाँ पे कहूंगा the multiple of 288 should be of 4 digit, that is I dot E, that is 288 multiplied with 4 is equals to double one five two. ठीक है, सिंस या आंसर फाइनली आप लास्ट में लिख देना, आंसर हमारा आ जाएगा double one five two is the smallest number, exactly divisible. 1152 is the smallest number divisible by, exactly divisible by 18, 24 and 32. Clear है? ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, स्कूल टेस्ट स्कूल एग्जाम में डेफिनेटली मैं कहूंगा ये देखने को मिल सकता है। तो क्वेश्चन नंबर नाइन्थ भी हमारा हो गया यहाँ पे सॉल्व। मूव करिए क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ। तो टेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है? टोटल 11 क्वेश्चन, लास्ट सेकंड क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। सिंपल आसान सा सवाल है, find the LCM of the following numbers. Observe a common property in the obtained LCMs. Is LCM the product of two numbers in each case? ठीक है, एक काम करते हैं, सबसे पहले तो आप एलसीएम निकालिए। तो सारे एलसीएम मैं आपको यहीं पे सामने निकाल के दिखाता हूँ। देखिए 9 एंड 4, तो ए, ए पार्ट का एलसीएम, ठीक है, तो 9 एंड 4 का एलसीएम निकाल लेते हैं। देखिए 9 एंड 4 का एलसीएम कितना होगा, तो 2 2 टाइम्स 4, ये 9 2 से डिवाइड नहीं होगा, अगेन ये 2 से डिवाइड होगा, ये 1 हो जाएगा, ये 9 3 3 टाइम्स 9, क्लियर, और फिर ये 3 1 टाइम्स 3, इसी तरीके से होगा। फिर बी पार्ट को हम सॉल्व कर लेते हैं, देखिएगा तो यहाँ पर आपका फाइनली यहाँ पर बी पार्ट होगा 12 एंड 5, तो 12 एंड 5 का एलसीएम निकाल लेते हैं। तो 12 एंड 5 का एलसीएम देखिएगा क्या आएगा। तो 12 एंड 5 का एलसीएम हमारा आएगा 2 से जाएगा, 2 6 टाइम्स 12 5, 2 3 टाइम्स 6 डन, फिर 5, फिर 3 1 टाइम्स 3, फिर 5, और एलसीएम निकाल लीजिए तो 5 1 टाइम्स 5। अगेन सी ऑप्शन में मुझे क्या दिया था, तो सी ऑप्शन में मुझे इन्होंने दिया है सिक्स एंड फाइव। तो आप देखिएगा सी ऑप्शन में मुझे दिया है सिक्स एंड फाइव, टू से डिविजिबल है, two three times six five, again three one times three five and five one times five, तो ये five one times five. Again D option देखते हैं, डी ऑप्शन में मुझे क्या दिया है, तो डी ऑप्शन में ये मुझसे कह रहा है fifteen and four, fifteen and four, तो टू से डिविजिबल है, two two times four fifteen, again two से डिविजिबल है, टू वन टाइम्स फिफ्टीन, अगेन ये थ्री से डिविजिबल है तो three five times is fifteen and ये फाइव से डिविजिबल है, फाइव वन टाइम्स। देखो मैंने चारों के एलसीएम निकाल लिए, nine four twelve five six five fifteen four. आपको क्या कुछ चीज कॉमन दिख रही है, क्या पूछ रहा है, observe a common property in the obtained LCM. Common property देखनी है, कॉमन प्रॉपर्टी देखो, यहाँ पे दो टूज हैं, यहाँ पे दो थ्रीज है, यहाँ पे दो टूज है, यहाँ पे एक थ्री एक फाइव है, यहाँ पे एक टू एक थ्री और एक फाइव है, यहाँ पे दो टूज एक थ्री एक फाइव है। अगर मैं देखूं तो यहाँ पर आपको एक टू एक टू एक टू एक टू, तो तीनों में टूज मिल रहे हैं, दो टूज दो टूज, तो सिर्फ मुझे एक टू मिल रहा है, ठीक है। दो थ्रीज बट एक ही थ्रीज कॉमन है, मैं कहूंगा एक ही थ्री कॉमन है। तो मुझे एक चीज समझ आ रही है कि अगर मैं नाइन और फोर को देखता हूं तो नाइन और फोर, ठीक है, तो twelve and five, six and five, fifteen four. Observe a common property in the obtained LCMs. Is LCM the product of two numbers in each case? क्या जो एलसीएम आ रहा है, ठीक है, क्या वो दो नंबर्स का प्रोडक्ट है? तो two into two is four, three into three is nine. Yes, यहाँ पे मैं एक चीज नोटिस कर पा रहा हूँ कि इनका जो एलसीएम आ रहा है वो नाइन इंटू फोर, इस केस का जो एलसीएम है, देखो मुझे क्या करना है यहाँ पे, अगर मैं देखूं तो LCM of, LCM of nine and four is what? तो two into two is four and three into three is nine, nine into four is thirty six. तो यहाँ पे एलसीएम थर्टी सिक्स आ रहा है। अगेन एलसीएम ऑफ ट्वेल्व एंड फाइव अगर मैं देखूं तो ट्वेल्व एंड फाइव में two into two is four, four into three is twelve, twelve and five, twelve into five, तो यहाँ पे ट्वेल्व और फाइव को मल्टीप्लाई कर देंगे तो आप देखेंगे फाइव इंटू टू इज टेन, तो ये सिक्सटी आ रहा है। Again LCM of LCM of six and five अगर आप नोटिस करें तो देखिए two into three six, six into five, तो six into five is thirty. Again LCM of fifteen and four अगर आप नोटिस करें तो देखिएगा two into two is four, three into five is fifteen, तो fifteen into four, again fifteen into four, four into five is twenty, zero two carry sixty. तो ये कह रहा है आपको क्या समझ आ रहा है? आपको ये समझ आ रहा है कि इनका जो एलसीएम निकला है वो दो नंबर्स का प्रोडक्ट है, जो नंबर्स गिवन है उन दोनों का ही प्रोडक्ट है। और ऐसा तुम्हें समझना है जब भी अब तुम्हें एलसीएम पूछे तो तुम्हें ओरल जवाब देना है। ओरल जवाब कैसा देना है? आप देखो नाइन और फोर में कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है, ठीक है, नाइन और फोर में कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है, ये को प्राइम नंबर्स हैं। अगर आप ट्वेल्व और फाइव को देखते हैं तो कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है ट्वेल्व और फाइव अलग अलग में, ठीक है, इनका भी को प्राइम नंबर्स हैं। Six and five is also a co-prime number, fifteen and four is also a co-prime number. इससे हमें एक प्रॉपर्टी मिलती है और वो प्रॉपर्टी ये कि if if to find the LCM, if to find the LCM of, if to find the LCM of co-prime numbers, अगर तुम्हें को-प्राइम नंबर्स दिए हैं और तुम्हें अगर उनका एलसीएम निकालना है तो दोनों को आपस में मल्टीप्लाई कर दो। If to find the LCM of co-prime numbers, then then multiply या then the product of co-prime numbers, then the product of co-prime numbers, then the product of co-prime numbers is the LCM. The product of co-prime numbers itself itself is the LCM. ये एक प्रॉपर्टी देखने को मिल रही है। अगर मैं किसी भी को प्राइम नंबर्स का एलसीएम निकालता हूं तो उनका मल्टीप्लिकेशन ही उनका आंसर है, मतलब उनका एलसीएम होगा। यही क्वेश्चन नंबर टेंथ आपको सिखा रहा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सिर्फ आपको प्रॉपर्टी याद रखने के लिए, एग्जाम में मे भी आए, ठीक है। हाँ, आपको अगर डायरेक्टली एलसीएम पूछ लिया तो आप ये स्टेटमेंट लिख के आ जाना। हो सकता है वन मार्क्स में ये क्वेश्चन आ जाए कि what is the LCM of nine and four, आप डायरेक्टली नाइन इंटू फोर लिख कर आ जाना और ये एक स्टेटमेंट लिख देना। क्लियर है? तो यहाँ पे आप लोगों ने सॉल्व किया क्वेश्चन नंबर टेंथ को। मूव करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ की तरफ। इलेवेंथ क्वेश्चन क्या कह रहा है इसको देखना।
Find the LCM of the following numbers in each one number is the factor of the other. What do you observe with the results obtained? ये कह रहा है आप एलसीएम निकालिए ऑफ द फॉलोइंग नंबर्स, ठीक है, in which one number is the factor of the other, जिसमें एक नंबर कुछ ऐसा दिया है जो कि दूसरे नंबर का फैक्टर है। 5 is the factor of 20, 6 is the factor of 18, 12 is the factor of 48, 9 is the factor of 45. अगर मैं इन दोनों का एलसीएम निकालता हूं, आप देखना 5 और 20 का अगर मैं एलसीएम निकालता हूं, ठीक है, तो ये 2 से जाएगा, ठीक है, 2 10 टाइम्स इज 20, अगेन ये 2 से जाएगा तो 2 5 टाइम्स इज 10, और अब ये 5 से डिविजिबल होगा। आप देख रहे हैं इसके prime factors 2 into 2 is 4, 4 into 5 is 20। तो यहां पे आपको ये देखने को मिलेगा कि एलसीएम ऐसे नंबर्स का जिनका फैक्टर के साथ एलसीएम निकालना है, ठीक है, तो उसमें बड़ा नंबर ही एलसीएम निकल के आता है। देखना मैं आगे करके दिखा रहा हूं। अगर मैं 6 और 18 का एलसीएम निकालता हूं, देखना 6 और 18 का एलसीएम, तो 2 3 times is 6, 2 9 times is 18, again 3 1 times is 3, 3 3 times is 9, again 3 1 times is 3। Clear है? तो यहाँ पे आप देखेंगे 3 into 3 is 9, 9 into 2 is 18, बड़ा नंबर ही एलसीएम है, ठीक है। यहाँ पे एक और बार देखना, आपको क्या देखने को मिल रहा है, 12 और 48 का एलसीएम देखो, तो यहाँ पे 2 6 times is 12, 2 1 times is 2, 2 times is 4, 2 4 times is 8, again 2 3 times is 6, 2 1 times is 2, 2 2 times is 4, again 2 से ये डिवाइड होगा, 2 6 टाइम्स 12, अगेन ये 2 से डिवाइड होगा, 2 3 टाइम्स 6, एंड अगेन ये 3 से डिविजिबल होगा। आप यहाँ पे नोटिस करना, 2 into 2 is 4, 4 into 2 is 8, 8 into 2 is 16, 16 into 3 is 48। Clear? आप 9 और 45 का एलसीएम देखो, देखो 9 और 45 का एलसीएम कितना है, तो यहाँ पर 3 into 3 is 9, 3 1 times 3, 3 5 times 15, again 3 1 times 3, 3 5 times 15, again 5 1 times is 5, 3 into 3 9, 9 into 5 is 45। आप देखो एलसीएम इस केस में 20 आ रहा है, इस केस में एलसीएम 18 आ रहा है, इस केस में एलसीएम 48 आ रहा है, इस केस में एलसीएम 45 आ रहा है। हमें क्या समझ आया? हमें यह समझ आया कि अगर किसी ऐसे दो नंबर्स का एलसीएम निकालना है जिसमें से एक नंबर दूसरे नंबर का फैक्टर है, तो बड़े वाला ही नंबर उसका एलसीएम होगा। आप डायरेक्ट आंसर लिख सकते हो, इस प्राइम फैक्टराइजेशन मेथड को यूज करने की जरूरत नहीं है। What do you observe? तो finally we observe that, we observe that If LCM of two numbers such that such that one of the number one of the number is factor is factor of other is factor of other, then the LCM is then the LCM is the greater the greater number the greater number of the two given numbers, of the two given numbers, of the two given numbers. जो दिए हुए दो नंबर्स थे उसमें से जो बड़ा वाला नंबर है वही एलसीएम है। Then the LCM is the greater number of the two given numbers. Oral answer हम दे सकते हैं अब। क्लियर है? तो इन सब चीज़ों से हमें ये चीज़ सीखने को मिल रही है। लास्ट के दो क्वेश्चन हमें सिर्फ प्रॉपर्टी सिखा रहे थे। तो फाइनली एक्सरसाइज 3.7 में ये 11 क्वेश्चन थे जो यहाँ पे हमारे हो गए हैं कंप्लीट। अब मैंने आपसे वादा किया था कि लास्ट में मैं आपको ये बताने वाला हूं कि किस तरीके से free of cost 100% free education, किसी तरह का कोई सब्सक्रिप्शन चार्ज नहीं, एंड विदाउट एनी एडवर्टाइजमेंट आप वीडियोस को वॉच कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको हमारी वेबसाइट पे आना है और वेबसाइट है magnet brains डॉट कॉम। आपको सिंपल टाइप करना है magnet brains dot com, Google search engine में जाके इस प्रकार से इंटरफेस ओपन होगा। यहाँ पे एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज के हेड के नीचे आपको CBSE from kindergarten to class twelfth English medium का ऑप्शन मिलेगा। इसको क्लिक करते ही आपको class 6 का ऑप्शन दिखेगा। class 6 को क्लिक करिए, आपकी सारी टीचर्स आपके सामने। कोई सा भी सब्जेक्ट हो, सोशल का सब्जेक्ट, हिंदी का सब्जेक्ट, संस्कृत हो, कंप्यूटर्स हो, मैथ्स हो, साइंस हो, कंप्लीट टीचर्स कंप्लीट कोर्स के साथ यहाँ पे अवेलेबल है। सारा कोर्स अपलोडेड है, कंप्लीट चैप्टर्स अपलोडेड है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सब कुछ आपको कैसे वॉच करना है, जिस भी टीचर से उनका सब्जेक्ट वॉच करना है, जैसे मेरे थ्रू मैथ्स पढ़ना है, मेरी फोटो के नीचे वॉच नाउ का ऑप्शन है, वॉच नाउ क्लिक करिए, आप आ जाएंगे मेरे द्वारा पढ़ाए हुए कंप्लीट वीडियो कोर्स पे। अब इस वीडियो कोर्स में जो आप मैथ्स का वीडियो कोर्स देख रहे हैं, आपको class 6 की एनसीईआरटी बुक से रिलेटेड जो सा चैप्टर पढ़ना है वो चैप्टर एक प्रॉपर तरीके से अरेंज मैनर में आपके सामने, ठीक है। आप तो बस जो सा चैप्टर पढ़ना है उस चैप्टर को क्लिक करो, वीडियो रन होना स्टार्ट। इतना आसान है, घर बैठे बैठे तैयारी करना हंड्रेड परसेंट फ्री एजुकेशन, किसी तरह का कोई सब्सक्रिप्शन फीस भी आपको यहाँ पे पे नहीं करना। सिर्फ तीन छोटे काम करने, कुछ सेकंड का काम है, अभी कर दीजिए। वीडियो को जल्दी से लाइक they दीजिए, ठीक है, चैनल का बेल आइकन दबा दीजिए सो that जो भी नई वीडियो आती है वो पहले आप तक पहुंचे। और इसी के साथ में वीडियो के लिंक को शेयर करना ना भूलिए अपने दोस्तों के साथ, अपने सोशल मीडिया में, सो that बाकी स्टूडेंट जो घर बैठ के तैयारी करना चाह रहे हैं उन तक भी, उन तक भी ये प्रॉपर वीडियो की लिंक पहुंच पाए। क्लियर है? तो अपना ध्यान रखिए, मिलते हैं नए चैप्टर में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।